आजकल दुनिया में लेक्टिकल वीगल्स को काफी बढ़ाबा दिया जा रहा है जिसका बड़ा कारण है इनका परदूशन रहत होना और इंधन की बचत होना ऐसे में फ्रांस की प्रमुक कार निर्माता कंपनी रेनो ने अपनी लोग प्रिया कार कुईट का इलेक्टिक मॉडल चीन में लाँच कर दिया है जिसका नाम रेनो सिटी के जएड ई रखा गया है हम आपको बता दे कि पिछले साल रेनो ने सिटी के जएड ई का कॉंसेप्ट मॉडल पैरिस मोटर शोब में पहली बार पेश किया था और अच्छी बात ये है कि आप रेनो इसे भारत में भी लाँच करने की प्लानिंग कर रही है हम आपको बताने कि रेनो कुईट का ये एलेक्टिक मॉडल पैट्रॉल मॉडल से काफी अलग होगा और इसकी डिजाइन और फीचर्स में भी काफी बदलाव देखने को मिलेगे तो आईए जानते हैं इस इलेक्टिक कार के स्पेसिफिकेशन्स और भारत में लाँच के बारे में डीटेल बे लेकिन अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो प्लीज आप हमारे चैनल NJ Hindi को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि आप हमारे कोई भी वी वीडियो मिस ना करें रेंच की अगर बात करें तो रेनों का दावा है कि क्विट सिटी के जैट इ फुल चार्ज होने पर 271 किलो मीटर की दूरी तै करेंगी बैटरी की बात करें तो इस कार में लिथियम आयन बैटरी पैक दिया गया है जो कि 125 न्यूटन मीटर का पीक टॉक और 43.3 बहपी की पावर जिनरेट करता है और अच्छी बात ये भी है कि इस कार में फास्ट चार्जिंग की फैसलिटी मिलती है इस इलेक्टिक कार में फास्ट चार्जिंग AC और DC दोनों को सपोर्ट करती है और DC चार्जर की मदद से सिर्फ आदे घंटे में बैट्टी 30% से 80% तक चार्ज हो जाती है इसी वज़े से इस कार की खासियत इसकी बैटरी और नए इलेक्टिक पावर्ट ट्रेन है अब बात करें फीचर्स की तो कुईट सिटी के ZE में 8 इंच टच स्क्रीन इन्फोटेन्मेंट सिस्टम मिलता है और हम आपको बताते हैं कि कमपनी ने इस कार को उसी CMFA प्लेटफॉर्म पर बनाया है जिस पर भारत में बेची जाने वाली कुईट बनती है करिंसी के हिसाब से लगबग 6,17,000 रुपए है लेकिन एक्सपर्ट के मुताबिक रेनोस कार को भारत में 10,000 रुपए के आसपास की कीमत पर लॉंच कर सकती है इलेक्टिक गाड़ियों के बारे में आपकी क्या राय है हमें कमेंट में जरूर बताईए और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें थैंक्यू वेरी मच्च